प्रियाग राज सूट आउट को ले करके पूरे सूबे की राजनीत गर्म है विधां सभा में सीम योगी और सपा प्रमुक नेता विपक शकले स्यादव में आर पास चल रहा है उधर पुलिस जो है एक्सन मौड में है एक एंकाउंटर अभी तक हो चुका है अरबाज का जो की उस दिन हत्या वाले दिन क्रेटा गाड़ी चला रहा था दो की गिरफतारी हुई है एक का नाम है नफीस जो की बिद्यानी वाला है और जो दूसरा सक्स है वो अतीक का खास है वकील जिसका की नाम है सदाकत उसने जो है बदमासो को मुस्लिम हस्टल में मिलवाया था और आज बारी है जफर आहमद की कौन है वो जफर आहमद जिसके घर पे चला बुल्डोजर सफेद कोटी पे देखिए कैसे चल रहा है बाबा का बुल्डोजर देखा आपने अब सवाल ये है कि क्या भूमिका है इसकी दरसल जफर आहमद वो सफ है जो अतीक का राई ठेंड है उमेजफाल के हत्यारे इसी मकान में रुके थे अतीक अहमद की पत्नी साइस्ता प्रवीन से जो अपराधी है उनकी मुलाकार यहीं पे हुई थी यहीं पे साजिस्रची गई थी और जैसे ही पूरी तस्वीर के लिए वैसे ही प्रयार राज दिकास प्राधिकरण का बुल्डोजर गरजने लगा क्योंकि यह अवैद रुप से बना था इसका नक्सा पास नहीं कराए गया था एक सवाल उठता है कि कैसे जब भी कोई अपराधी कटना होती है सीम जोगी का बुल्डोजर पहुंच जाता है मकाम तोड़ने के लिए किस कानून के ताथ कि इसमें इस बात का ध्यान रखा जाता है कि जो मकान बना है वो नियम कानून के मुताबिक बना है कि नहीं बना है नक्सा पास है कि नहीं पास है तो कितने का नक्सा पास है कितना अबैध है तब जाकर के करवाई की जाती है इस मकान पे जो बाबा का बुल्डोजर गरजा वो इस अधार पे गरजा है क्योंकि इसका नक्सा पास नहीं था यहाँ पे विदेशी राइफले विली है साइस्ता प्लवी जो कि अपने को निर्दोस बता रही है अपने पती और अपने परिवाद को निर्दोस बता रही है जो खबर आ रही है उस खबर के मिताबिक वो भी अपरादियों से मिलती जूलती थी अतीक आहमत के गुर्गों से मिलती जूलती थी और प्लानिंग में सामिल रही है ये खबर आ रही है और उसी आधार पे ये करवाई की गई है जफर आहमत के खिलाफ ये पैसे से काफी और यह मदद किया करते थे उसी का नतीजा है कि बाबा का बुल्डोजर गर जा है उनके घर पे अब सवाल यह उठता है कि आगे क्या आगे जो नौ नामजद किये गए हैं उनकी गिरहतारी पहली चुनावती दूसरी कि किनके किनके घर अबैद बने हैं ताकि उस पे कहाने को बहुत बड़ा बाववली माफिया डॉन है और इस तमय महमदाबाद के सावरमती जेल में बंद है उसका भाई असरव जो कि बरेली सेंटरल जेल में बंद है यही दोनों हैं जो पीछे से प्रसरय देते हैं काप रहें क्योंकि योगी सरकार के एक मंत्री ने एक सा चर्य नहीं मिट्टी में मिला देने का मतलब समझ जाई है अब यह लोग भागे भागे सुप्रीम पोड़ पहुंचे है कि जान बचाईया जेल से ना निकलने दिया जा अधरवाईज बाबा की गारी पलट सकती है बाबा की गारी पलटने का क्या मतलब है यह पलटा जा सक दरसल याद किजिए 2020 का वो वाक्या है जबकि विकास दुबे ने पुलिस वालो को मारा था आतनौ पुलिस वालो और जाकर को जैन्म उसने गिरफतारी दी थी वहां से लाते हुए रास्ते में विकास दुबे की गारी पलट गई थी और उसका एंकाउंटर हो गया था तब लोग चटकारे लेकर के बोलने लगे और उसी गारी पलटने के डर से अतीक अहमद थर-थर काप रहा है और इधर जो है बुल्डोजर चल रहा है जाफर अहमद के घर पे है जिसे सब कोठी के नाम से जाना जाता है तो आप जो करवाई सुरू हुई है उस करवाई के बाद माफियाओं में साफ सब संदेश यूँ तो संदेश पहले से था लेकिन जिसने भी माकत की जो मतलब जिसने भी ये प्लानिंग की वो यहां तक सोची नहीं पाया कि इसके बाद अंजाम क्या होगा वो अंजाम अब पता चल रहा है कि एनकाउंटर से ले करके और घर जमीन दोज करने तक सब कुछ होगा क्योंकि सियम योगी बोल चुके हैं कि मिट्टी में मिला देंगे राएने भी खबर देखते रहिए इनकाबर थैंक्यू